नमस्कार दोस्तों, मैं हूं abhinav singh और आज एक फरवरी यानी कि आज पूछे गए प्रश्न पर मैं बात करने वाला हूं ट्रिपल सी में। देखो, पहले कुछ बातें आपको बता दूं। क्वेश्चन किसने भेजा? दुष्यंत, रीना वर्मा, अरुण, अर्णव सिंह, मोहित कुमार। आप लोग भी मुझे क्वेश्चन भेजना, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर फॉलो कर लेना। abhinav singh वन सेवन सेवन वहाँ की मेरी आईडी है। और कमेंट बॉक्स से भी मैं ढूंढता रहता हूँ, कहीं से भी मिल जाए मुझे। सेंटर पे भी मैं लगा रखा हूँ लोगों को। तो मैं क्या ढूंढता हूँ मालूम है आपको, बता देता हूँ। मैंने तो पच्चीस सौ लगभग प्रश्न आपको बता चुका हूँ, super class, master class, PDF में जो है तो बहुत सारे बता चुका हूँ, है ना। तो मैं ये ढूंढता रहता हूँ कि नया क्या आया था, बस। पुराने तो बहुत आएंगे, आपको भी दिखाता हूँ मैं। फीडबैक भी देखो, सब बहुत लोग क्वेश्चन भी भेजते हैं, सबका नाम नहीं लिख सकता। आप लोग हजारों लोग हो, बहुत लोग बहुत कुछ लिखते हैं, फीडबैक भी सबका नहीं दिखा सकता, कुछ लोग का फीडबैक भी दिखाता हूँ। कुछ बातें आपको बता देता हूँ, पहले आपको आगे बढ़ता हूँ, कुछ चीज़ दिखाता हूँ। पहले ये दिख रही है हिसाब से, अब दिखेगा। देखो ये जो है, किसने बोला? गौरव आनंद ने कहा कि हैव टू से, बहुत सारी बातें इन्होंने लिखा है, पढ़ देता हूँ थोड़ा सा। आप, ये आप सबके लिए फीडबैक है, बहुत सारी बातें होती हैं, थोड़ा सा। Your super classes are bang on eighty percent of questions were on target. English में लिखा है कि मतलब अस्सी परसेंट क्वेश्चन इनके में आया था, आज एग्जाम देकर आया, दो दिन में देखा था सारा वीडियो सुपर क्लास के, जो ये बोल रहे हैं वही मैं आपको बता रहा हूँ। अस्सी परसेंट क्वेश्चन आपके वीडियो से आए थे, बीस परसेंट न्यू क्वेश्चन थे, टोटल अस्सी से नब्बे मार्क्स आ जाएंगे। तो ये सब चीज़ें इन्होंने बताया है। इन्होंने सिर्फ सुपर पढ़ा, लेकिन आपको सुपर तो पूरा कंप्लीट करने के बाद मास्टर भी पढ़ लोगे तो सही रहेगा। प्लस जो मैं बी क्लासेस चलाता हूँ उसको भी। जैसे इसको सत्यम प्याल, पाल क्या कह रहे हैं, सर आज मेरा एग्ज़ाम देकर आया हूँ ट्रिपल सी के, आपके फरवरी एग्ज़ाम के सारे वीडियो देखकर गया था, उसमें से अस्सी नब्बे परसेंट आ गया था। तो ये तो, लेकिन आपको और देखने से मैं बताता हूँ भाई, देख के जाओगे पूरा तो सही रहेगा, नहीं तो ये सोचो कि सिर्फ फरवरी वाले जैसे ये बता रहे हैं देख लिए तो फिर मेरी गारंटी नहीं होती। मैंने गारंटी तब लूँगा जब पूरा देख के जाओगे, तो मतलब जितना बताता हूँ कम से कम सत्तर अस्सी परसेंट तो पढ़ के जाओ। राहुल शुक्ला कह रहे हैं सर मैं अभी एग्जाम देकर आ रहा हूँ और तीन दिन पहले आपका पीडीएफ लिया था, सारा का सारा प्रश्न एकदम उसी पीडीएफ में से आया था, मेरा अस्सी से अधिक सही करके आया हूँ। तो ये सब बातें हैं। तो पीडीएफ भी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहता है, सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहता है, तो आप जिसको चाहिए ले सकते हो। ठीक है, अब ये है क्वेश्चन, थोड़ा सा इसको सही कर, करना पड़ता है क्योंकि सेटिंग होती है ना दोस्तों, आप लोग समझदार हो।
ये है। अब जो है ये बताओ कि जब एक छवि का चयन किया जाता है तो यह प्रदर्शित करता है कि निम्न में से कौन सा है। देखो मैं वही क्वेश्चन उठाया हूं जो बहुत खास हैं, जो बहुत ज़रूरी हैं, जो मतलब आपको बताने चाहिए। बाकी तो मैंने हर बैच में चार बैच एग्जाम होता है, सब में सौ सौ प्रश्न, मतलब आज सुबह से लेकर शाम तक कम से कम पंद्रह सौ प्रश्न तो पूछे ही गए होंगे, और मैं सब बता चुका हूं आपको पहले ही, है ना। अब वही बताऊंगा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे। तो ये मत सोचना कि मेरे बैच वाला नहीं बताए। कुछ लोग कहते हैं ना मेरे उस वाला बताओ, तो ऐसा नहीं होता है भाई। कोई कोई दो दो तीन तीन प्रश्न तो भेजते हैं सभी, है कि नहीं, ऐसा होता है। तो देखो, when an image is selected, जब किसी इमेज को सेलेक्ट किया जाता है तो is displayed which of the following, इनमें से कौन सा डिस्प्ले करता है, इसको समझ लेना। ये, ये ऐसा नहीं कि ये नया ही है, इस जिसने भेजा बोला नया है तो नया नहीं, इसके पहले मैं बता चुका हूँ, जो देखा होगा उसको ये भी बहुत आसानी से कर लेगा। तो इसका होगा एट साइजिंग हैंडल्स। क्यों? जैसे इमेज होता है ऐसे, जब इमेज को सेलेक्ट किया जाता है तो कभी भी देखना आप, यहाँ एक ऐसे कोने इधर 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 और बीच में चारों तरफ रहता है। मतलब आप चाहो तो यहाँ से खींच के उसको बड़ा छोटा करो, चाहो तो यहाँ खींच, होता है कि नहीं होता, और चाहो तो कोने से भी खींच के कर सकते हो, होता कि नहीं, चारों आठों तरफ। तो यही कोने से भी खींच सकते हो ऐसे, ये दोनों बढ़ेगा साथ में, इसे करो ये ऊपर जाएगा, इधर को इधर इधर, ये बात समझ लो। आठ साइज हैंडलिंग, मतलब आठ तरफ से आप उसको हैंडल कर सकते हो ये चीज़। अगला देखो, वर्तमान में आपने LibreOffice Calc वर्कशीट में सेल डी थ्री का चयन किया है, यदि आप शिफ्ट प्लस स्पेस बार दबाते हैं तो क्या होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Currently you have selected a cell D three. अब समझ गए, जैसे ये डी, अब इसका मतलब क्या है ये समझ लो थोड़ा सा, क्योंकि बहुत क्वेश्चन प्रैक्टिकली आ रहे हैं, बता रहे थे लोग। अब इसको मतलब जैसे ये होता क्या है दोस्तों, ऐसे मान लो ये ऊपर क्या होता है, जैसे यहाँ पे ए बी सी डी और ई एफ जी, ये कॉलम इसको बोलते हैं, ये जो होता है। और यहाँ पे one two three four five ऐसे लिखा होता है। तो डी थ्री क्या है, ये है डी थ्री, ये क्या है, डी थ्री है, है थ्री इधर है डी इधर है। तो यही इसको बोल रहा है सेलेक्ट किया तो आप shift plus space bar press करोगे तो क्या होगा, तो सिंपल सी बात है कि third row will be deleted लिखा है, तो यार नहीं, ये है third row will be selected, मतलब इस शिफ्ट प्लस स्पेस बार जब हम प्रेस करते हैं तो पूरा का पूरा रो ही सेलेक्ट हो जाता है। मतलब ये वाला पूरा जहां तक होगा, मतलब ये जहाँ तक होगा ये रो पूरा पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। तो याद रखना शिफ्ट प्लस स्पेस बार पूरे रो को सेलेक्ट करने के लिए होता है, ये मैं बता चुका हूं, लेकिन ऐसा क्वेश्चन मैं नहीं बताया हूं आपसे। तो ऐसा क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ओरिजिनल क्वेश्चन मिला है मुझे, ठीक है। तो पूरा ऐसे आएगा तो इस तरह से पूछेंगे इसको, मतलब शिफ्ट प्लस स्पेस बार किसके लिए यूज होता है। अगर सीधी सी बात करो, सिंपल सी, तो ये होता है पूरे रो, एंटायर रो को सेलेक्ट करने के लिए। और कंट्रोल प्लस स्पेस बार, अगर कंट्रोल प्लस स्पेस बार आप करते हो तो ये किसके लिए, ये भी आज आया था क्वेश्चन, मिला इसमें है भी, अभी मिलेगा। Control plus space bar press करते हो तो पूरे कॉलम को, मतलब जैसे डी कॉलम को सेलेक्ट कर लेगा, पूरे कॉलम इसको कहते हैं और रो को इसको कहते हैं। बात समझ गए कि नहीं? अब अगला देखो, जो सीधे हार्डवेयर में इंस्टॉल होता है उसे क्या कहते हैं? सीधे कंप्यूटर का पूरा जो दिखता है हमें उसको हार्डवेयर कहते हैं हम सभी। उसमें सीधे इंस्टॉल क्या होगा? वो होगा ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या होगा? ऑपरेटिंग सिस्टम। बस सिंपल सी बात है। ऑपरेटिंग सिस्टम मतलब विंडो जो होता है, बिना उसके तो कुछ होगा ही नहीं ना उसमें। समझ लो खाली मशीन पड़ी है, ऑपरेटिंग सिस्टम जब आता है तो सभी सब कुछ होने लगता है, है कि नहीं? इसको देखो, उबुंटू में डैश लॉन्चर एक हिस्सा है, लॉन्चर का एक हिस्सा है। In Ubuntu dash is a part of launcher. Like करते नहीं सब लोग, मैं बोलता नहीं तो कर, करते भी नहीं हो, अगर बोलता हूं तो भले कर देते हो, तो इसलिए आज बोल रहा हूं, लाइक का रिकॉर्डेड लाइक होनी चाहिए। सबका पेपर अच्छा जा रहा है। आज सुबह से जितने लोगों ने मैसेज किया, जितने लोगों ने कमेंट किया, सबने नेगेटिव अभी आज तक, अभी आज मतलब किसी ने बोला नहीं। बोलते हैं, मतलब ये नहीं कह रहा कि कोई बोलेगा नहीं, बोलेंगे अभी कोई कोई आएंगे, लेकिन अभी तक मुझे नेगेटिव आया नहीं है। अब देखो कब आता है। सुबह से खुश हूँ मैं, जब आपके पॉजिटिव रिस्पॉन्स आते हैं मुझे अच्छा लगता है। देखो इसका ट्रू ही करना, डैश, जैसे यूबुंटू मतलब एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे हम लोग का विंडो में यूज करते हैं स्टार्ट मेनू होता है कि नहीं होता, तो स्टार्ट मेनू में सब कुछ होता है। वैसे उस तरह से समझ लो लॉन्चर स्टार्ट मेनू एक तरह से है, उसी में डैश भी होता है, तो उसी पार्ट हो गया है कि नहीं, ये थोड़ा सा चेंज हो जाता है उसमें। एक एप्लीकेशन प्रोग्राम जो उपयोगकर्ता को किसी भी संख्या को बदलने में मदद करता है और तुरंत उसे परिवर्तन परिणाम दिखाता है। एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है जो किसी भी संख्या को मतलब बदलता है, ये सब करता है। इसमें से क्या होगा पूछ रहा है। ऑल ऑफ द ऑप्शन सभी, डेस्कटॉप पब्लिशिंग प्रोग्राम, तो जो स्प्रेडशीट डेटाबेस, देखो डी पब्लिशिंग प्रोग्राम डीपीपी इसको बोलते हैं, डेस्कटॉप पब्लिशिंग प्रोग्राम डीपीपी, ये जो चीज़ है ये क्या होता है, ये है किसी चीज़ को पब्लिक करने के लिए, पब्लिकेशन जब होता है ना, पब्लिकेशन जब हम लोग देखते हैं बहुत सारा, कुल मिला के प्रिंटिंग होता है, प्रिंटिंग प्रेस, तो उस टाइप का है ये। ये किसी नंबर वंबर को परिवर्तित परिवर्तित नहीं करता। इसमें करना आपको डे स्प्रेड सीट लिख लेना ये बात माइंड में, स्प्रेड सीट जैसे जो कैल्क होता है, एक्सेल होता है, वो सब काम करता है ये जो बोल रहा है ये, ठीक है। आधार नंबर के साथ पहला रुपे एटीएम और माइक्रो एटीएम कार्ड किस बैंक ने लॉन्च किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्यों? क्योंकि मुझे, मैंने इस टाइप का क्वेश्चन बताया था, लेकिन मैंने आपको बताया था कि एक माइक्रो एटीएम जो कि आधार एटीएम, माइक्रो एटीएम था, जिसको सबसे पहले किस बैंक ने लॉन्च किया था, तो मैंने बताया था डीसीबी बैंक। ध्यान समझना सारी बात जो मैं बता रहा हूं। डीसीबी बैंक जो था उसने माइक्रो एटीएम लॉन्च किया था दोस्तों, लेकिन ये क्वेश्चन ही अलग है, ये भी, ये भी आएगा। तो डीसीबी बैंक कौन सा माइक्रो एटीएम, एटीएम वाला लॉन्च किया था ये। अब ये क्या कह रहा है कि आधार नंबर के साथ, ध्यान समझना, पहला रुपे एटीएम और उसके साथ साथ माइक्रो एटीएम कार्ड किस बैंक ने लॉन्च किया है ना, बड़ा ऐसा पूछा है। तो इसको करना है आपको बैंक ऑफ इंडिया, ये बात माइंड में बिठा के रख लेना, ठीक है। Bank of India. DCB bank क्या किया था, माइक्रो, पहला माइक्रो एटीएम, लेकिन ये, ये सब चीजें मिला के तब क्या बना, बैंक ऑफ इंडिया। माइंड में, इसमें डीसीबी है भी नहीं फिलहाल। एक सामान्य सीडी रोम आमतौर पर कितना डेटा स्टोर कर सकता है? 680 बाइट्स, 680 एमबी, 680 जीबी, 680 केबी। तो इसका उत्तर क्या होगा, 680 एमबी। और सीडी रोम का फुल फॉर्म कॉम्पैक्ट, ये तो जानते होगे, थोड़ा सा बता देता हूं मैं, मान लो हो सकता है बहुत लोग को ना मालूम हो। कॉम्पैक्ट डिस्क, रोम मतलब read only memory, read only memory. तो आमतौर पर कह रहा है कि इतना इसकी साइज होती है, करेक्ट, 680 एमबी, ठीक है। ये देखो, लैन में किसका उपयोग नहीं किया जाता है, लैन में किसका उपयोग नहीं किया जाता है, which is not the used in LAN. तो आज लाइक एकदम रिकॉर्ड तोड़ देना पहली बात तो लाइक का, क्योंकि सब कुछ अच्छा ही हो रहा है, आपका पेपर अच्छा ही जाएगा, इतना जान लेना, 100% पढ़े होगे तो। कुछ लोग तो कह रहे हैं कम पढ़े तो भी अच्छा चला गया, लेकिन कम पढ़ना नहीं है, पढ़ना ज़्यादा ही है, ठीक है। और जैसे ई बुक जो है उसमें सारे प्रश्न हैं, इसके समय की कमी है, ई बुक में सारे प्रश्न हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, थोड़ा सा पैसा लगेगा लेकिन अब भाई पढ़े नहीं है तो मेहनत करो पढ़ के, मतलब जो पढ़ रहे हैं 15 दिन से, 20 दिन से, एक महीने से, तो उनका ठीक है। वीडियो मैं दोनों ऑप्शन में तो देता हूँ। बहुत लोग हैं जो बिना ई बुक लिए, बिना पीडीएफ लिए अच्छे ग्रेड से पास होते हैं, बहुत लोग लेके पास होते हैं, इतना ही है बस।
तो लैन में क्या यूज नहीं होता? कंप्यूटर तो ये तो यूज होगा भाई, मॉडेम, प्रिंटर जरूरी है, केबल, मॉडेम उसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। मॉडेम लैन में यूज नहीं होता है। लोकल एरिया नेटवर्क की बात कर रहा है भाई, लोकल एरिया नेटवर्क में इसकी मॉडेम की क्या जरूरत? प्रिंटर, ऐसे प्रिंटर जो अट, हम लोग जोड़ते हैं वो लोकल आ जाता है, लोकल बोलो। केबल वगैरह मान लो लोकल में होता ही है, कंप्यूटर तो होता ही है मान लो, तो मॉडेम क्या हो जाएगा हमारा उत्तर हो जाएगा। इनमें से किस डिवाइस से सेलुलर टेलीफोन सबसे निकट संबंधित है? To which these devices is the cellular telephone most closely related. देखो, अच्छा आपको ये मालूम है कि सेलुलर फोन क्या होता है? जो सेल फोन जिसको बोलते हैं उसको सेलुलर फोन बोलते हैं, उसको शॉर्ट फॉर्म में सेल फोन बोलते हैं, मतलब मोबाइल फोन। मोबाइल फोन क्या हो जाएगा? सेलुलर फोन। अब, अब सेलुलर फोन की जब बात आ जाती है, मतलब मोबाइल फोन की बात कर रहा है ये, मतलब वायरलेस, बिना वायर की जब बात करता है तो। अब इसमें देखो रेडियो, डिजिटल फोटोग्राफ, पिक्सल या फिर डिजिटल मॉडेम। अब इसमें क्या, इसमें उत्तर क्या हो जाएगा? रेडियो। अब रेडियो से आप क्या समझते हो? रेडियो क्या है? जो ट्रांजिस्टर तो नहीं समझते। देखो रेडियो एक तरंग जो होता है उसकी बात करता है ये रेडियो, वो समझ गए कि नहीं? ट्रांजिस्टर जो होता है हम लोग सुनते हैं घर पे पहले, तो अब तो कम हो गया, तो उसको रेडियो क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो भी वायरलेस होता है। क्या बोलते हो? वो भी वायरलेस होता है, है ना? और मोबाइल भी वायरलेस होता है। तो एक तरंग, रेडियो तरंग जो होता है उसकी वजह से इसको रेडियो कहा जाता है। बात समझ गए कि नहीं समझ गए? किसी शब्द के अंत में आगे बढ़ने के लिए वीआई, वीआई मतलब विजुअल होता है ना, जानते हो कि नहीं? जान लो जो नहीं जानते, विजुअल। संपादक मतलब एडिटर लिखा होगा इंग्लिश में, वीआई एडिटर। ये देखो, to move forward to the end of word, मतलब एंड ऑफ वर्ड पे अगर करना हो तो कौन सी कमांड यूज होगा, किसमें? विजुअल एडिटर में, वीआई एडिटर में, समझ गए? जैसे लिनक्स में एक वीआई एडिटर भी होता है दोस्तों, स्पेशली जैसे हम लोग, अ, बहुत सारी चीज़ें यूज करते हैं तो वीआई एडिटर एक होता है, तो उसमें बहुत सारे कमांड भी यूज होते हैं। अब इसमें पूछ क्या रहा है, एंड ऑफ वर्ड है ना, तो एंड ऑफ वर्ड देखो ई फॉर एंड, तो ई फॉर एक चीज, दूसरी चीज सी पूछे तो चेंज, चेंज पूछे तो सी, बी मतलब बैकवर्ड, एक है बैकवर्ड, ठीक है, पीछे, डी मतलब डिलीट, चार चार बता दिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, याद रखना।
ये वाला क्या पूछा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक कंप्यूटर बनाने का एक तरीका है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बड़ा बहुत है। एक कंप्यूटर नियंत्रित रोबोट या एक सॉफ्टवेयर बुद्धिमानी से सोचता है, ठीक उसी तरह जैसे मनुष्य। तो सिंपल सी बात है, यही तो बताया था, यही तो होता है, ट्रू हो जाएगा ये, है कि नहीं। और एक चीज इसमें जान लो, 1956 में जॉन मैकार्थी इनका नाम था, इन्होंने इसको बनाया था। डार्ट माउथ कॉलेज था एक, डार्ट माउथ क्या था, कॉलेज था दोस्तों, जहां पे इसका पहली बार इसकी हो, हुआ था, इंट्रोडक्शन हुआ था। काफ़ी बड़े क्वेश्चन थे इसमें। मेन चीज़ इंग्लिश में आ गया था तो हिंदी में लिखने के चक्कर में कुछ लोग कहते हैं इंग्लिश में बताओ, कुछ लोग कहते हैं हिंदी भी जरूरी है, है कि नहीं। दिख रहा है ना, दिख तो रहा ही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा गलत को इंगित करने के लिए स्पेलिंग और ग्रामर फीचर का उपयोग करता है? ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अगर देखा जाए तो बड़ा सा भले है, अगर इसको ध्यान से पढ़ते बहुत आसानी से कोई भी कर सकता था इसको। कैसे देखो, इसका कहने का मतलब क्या है, जैसे मान लो गलत है कोई चीज़ तो कैसे इंगित करता है। आपने कंप्यूटर अगर कभी भी यूज किया होगा, मोबाइल में भी होता है, कंप्यूटर में नहीं मोबाइल में भी हो सकता है, है कि नहीं। कह रहा है कि the incorrect word appears italicize, मतलब इटैलिक हो जाता है, नहीं होता, ये गलत। The incorrect word appear bold, क्या बोल्ड हो जाता है जो गलत होता है? नहीं। Incorrect word has wavy red lines under it, यही सही है। मतलब जैसे मान लो दोस्तों आपको लिखना है कंप्यूटर, कंप्यूटर की जगह पे आपने यहाँ पे ई नहीं लिखा मैंने, है ना, तो नीचे देखा होगा आपने ऐसे रेड कलर का ऐसे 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 हो जाता है कि नहीं हो जाता, बोलो। वही तो बात है, वही पूछ रहा है ये, है ना, वही चीज पूछ रहा है ये, तो यही उत्तर हो जाएगा आपका सी नंबर। बस सिंपल सी क्वेश्चन है ये। आगे बढ़ जाते हैं। वस्तु को विभिन्न प्रकारों में परिवर्तित करते समय यह तत्काल उत्पादन परिणाम नहीं देता है। तत्काल नहीं देता है क्या? तो ये क्या हो जाएगा? फॉल्स। देता है, क्यों नहीं देगा, है ना, दे देता भाई, कंप्यूटर में तो यही सब होता है ना। इंप्रेस में मिरर कमांड मौजूद होता है, ट्रू है कि फॉल्स? इंप्रेस में देखो मिरर का मतलब शीशा ही होता है, सब जानते हो ये बात। तो मिरर कमांड जो होता है वो इंप्रेस की बात कर रहा है, तो ये फ्लिप, फ्लिप कर देता है ना, फ्लिप कोई भी वो इमेज मान लो आप मिरर करना है, फ्लिप करना है, एक ही चीज़ है दोनों। तो ये कह रहा है होता है तो फॉल्स हो जाएगा। क्यों फॉल्स हो जाएगा ये भी समझ लो, क्योंकि मिरर के जगह पे इसमें फ्लिप होता है।
मिरर की जगह पे इसमें फ्लिप होता है, काम करेगा वही लेकिन होता नहीं है, काम करता है, पावर पॉइंट भी करता है मिरर का काम और ये भी करता है, लेकिन बस इतना है कि इसमें फ्लिप होता है उसके जगह पे, बस ऐसा। नेट बैंकिंग चेक को भुनाने की क्षमता नहीं है, मतलब net banking has no ability to cash a cheque, net banking cash a cheque नहीं कर सकता। तो क्या कहो, इसमें क्या कहोगे? तो ये हो जाएगा फॉल्स, कर सकते हैं, है ना। अब ऐसा जमाना आ गया कि क्या नहीं कर सकते, ये सवाल होता है, है कि नहीं? मतलब कर सकते हैं, लीगल होना चाहिए सब कुछ बस। लिब्रे ऑफिस राइटर में फॉन्ट साइज के ड्रॉप डाउन मेनू में निम्न में से कौन सा फॉन्ट साइज विकल्प उपलब्ध नहीं होता है? ये क्वेश्चन चेंज आ गया है, इसके पहले दूसरा आया था, आता है एक और जो मैं बताया था आपसे, उसमें याद नहीं मुझे आ रहा, लेकिन उसमें ऐसा करके कुछ देते थे और पूछते थे कि इनमें से कौन सा नहीं है, ऐसा पूछते थे। तो एक चीज मैं आपको बताऊंगा, आप वो भी वाला सही करोगे, ये भी सही करोगे। कैसे? इसमें होता क्या है, दस के बाद साढ़े दस भी होता है, ये भी याद रखना। फिर ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह तक होता है, सोलह तक कंटिन्यू होता है। उसके बाद सत्रह नहीं होता, फिर अठारह शुरू हो जाता है, अठारह फिर बीस, फिर बाईस, फिर चौबीस, फिर छब्बीस, फिर अट्ठाईस, यह तक होता है। फिर अट्ठाईस के बाद बत्तीस, बत्तीस, फिर बत्तीस चार छत्तीस, मतलब चार चार का गैप शुरू हो जाता है। छत्तीस, छत्तीस चार चालीस, फिर चौवालीस, ऐसे, फिर फोर्टी एट, फोर्टी एट के बाद शायद याद नहीं, मतलब छः के होता है, आठ के होता है। चलो खैर, इतना इसके अंदर ही क्वेश्चन आएगा। मतलब कि सोलह के बाद दो दो का गैप शुरू हो जाता है। इसमें क्या पूछा है, कौन सा नहीं है, तो उन्नीस नहीं है। सोलह के बाद शुरू होता है, मतलब दस भी होता है, तेरह भी होता है, और चौबीस देखो ये भी, उसके बाद दो दो का गैप होता है, मतलब अठारह, बीस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस तक होगा। अट्ठाईस के बाद फिर अट्ठाईस चार बत्तीस, फिर चार चार शुरू हो जाता है, है ना। बात समझे कि नहीं? ये बात आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, यह ये, ये वाला भी आता है। तो यहाँ पे शायद पूछता है कौन सा नहीं है, तो छब्बीस, अट्ठाईस, बत्तीस कुछ दे देता है, तो ये बात ध्यान में रखना, ऐसे ही होता है बस। इतना आपको कर, अगर पता रहेगा ना तो आप आसानी से कर ले जाओगे। मुझे क्वेश्चन याद, क्वेश्चन और सेम तो मैंने बताया था आपसे, अगर जो पढ़ा होगा उसको मालूम होगा। जिस स्लाइड का उपयोग किया जाता है वह किसी विषय का परिचय देती है और प्रस्तुति के लिए स्वर सेट करती है, उसे क्या कहा जाता है? The slide that used to introduce a topic and set the tone for presentation is called the। देखो तो इसमें उसके बारे में जो होता है क्या बोलते हैं उसको पता है, उसको बोल देना टाइटल स्लाइड। अभी मैंने आपको एक दिन बताया था कि टाइट एक क्वेश्चन आता है कि पहले फर्स्ट स्लाइड को क्या कहते हैं, फर्स्ट स्लाइड को क्या कहते हैं, तो उसको भी टाइटल स्लाइड कहते हैं। और ये भी टाइटल स्लाइड का मतलब ही वही हुआ ना कि उसके बारे में डिटेल से सब कुछ रहेगा, जिसे बता रहे बहुत सारे परिचय वरिचय सब कुछ रहेगा। क्या सर्च इंजन एक मशीन है? क्या सर्च इंजन एक मशीन है, मालूम है ये बात? क्या कहोगे इसको? तो फॉल्स कर दोगे, क्योंकि ये मशीन नहीं है भाई, ये तो प्रोग्राम बनाया गया है एक सर्च इंजन है कि नहीं, एक तरह का प्रोग्राम है। लिब्रे ऑफिस ओएसआई के तहत वितरित किया जाता है। ओएसआई का क्या अर्थ है, ये एक देख लो क्वेश्चन आ गया ना ये वाला, मतलब अलग सा क्वेश्चन। ओएसआई का मतलब हम लोग अभी तक क्या जानते थे, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन, बात सही है ये बात, लेकिन इसमें ऑप्शन में तो है ही नहीं, है ना। बोलो अभी तक क्या सोचते थे हम लोग, open system interconnection, OSI model जो होता है, लेकिन इसमें क्या पूछ रहा है, दूसरा कुछ पूछ रहा है, open source interchange, open software interchange, या फिर ओपन सोर्स इनिशिएटिव, या फिर ओपन सोर्स इंटरचेंज। तो इसको क्या करना है पता है, जिसमें जिसमें इंटरचेंज नहीं है, मतलब इसमें इंटरचेंज, इसमें इसमें <laughs> मतलब बचा ही अपना। ये दरअसल ओपन सोर्स इनिशिएटिव एक समझ लो एक तरह का एक संस्था है, वो क्या करता है, पूरा लिखा ही वही वितरित, ये बढ़ावा देता है कि ओपन सोर्स जो चीज़ें हैं जो मुफ्त में है उसकी बढ़ावा देने का काम करता है ये चीज़, ठीक है। इसको देखो, बैंडविड्थ एक संचार चैनल की क्षमता या माप है, ये तो मान लो चर्चा करता रहता हूँ, ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ठीक है, इसमें कुछ सोचना नहीं है। बैंडविड्थ वही होता है जैसे, अ, P, M B P S, लेकिन इसमें बिट्स में होता है, बात समझे कि नहीं। एम बी पी एस मतलब मेगा बिट्स पर सेकेंड, ये बात ध्यान रखना आपको। इंटरनेट के रूप में भी जाना जाता है, इंटरनेट आल्सो नोन एज, तो इसमें क्या हो सकता है, इसमें आप कहोगे नेट हो सकता है, तो बिल्कुल सही, सिंपल सा क्वेश्चन था मान लो ये। LibreOffice Calc एक शक्तिशाली उपकरण है, अच्छा किसका है पूछ रहा है ना, तो किसका है, बहुत आसानी से आप बता लोगे, कैल्क की बात कर रहा है ये। Spreadsheet, DBMS, communication package, document processing package. अच्छा डीबीएमएस का फुल फॉर्म क्या होता है, मान लो पूछते हैं बराबर ये, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। कैल क्या है? स्प्रेडशीट है, बस सब जानते हो ये बात, स्प्रेडशीट है। Post info app launched by which ministry? किस मिनिस्ट्री द्वारा ये post info app, post info बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में क्या-क्या क्वेश्चन पूछते हैं। एक तो ये आया, इसके पहले पूछते थे कि पोस्ट इन्फो किससे संबंधित है, तो ये है पोस्ट ऑफिस से। किससे है? पोस्ट ऑफिस से संबंधित है, है ना, ये तो सब जानते हो। और ये ऊपर वाले मतलब ministry of communication and technology ministry से संबंधित है, एक चीज। दूसरी चीज, ये टीसीएस द्वारा रन किया जाता है, बनाया गया और रन भी किया जाता है। टीसीएस मतलब टाटा कंसल्टेंसी सर्विस, ये टीसीएस टाटा का है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस ने इसको बनाया और रन भी करता है। इतनी बातें आपने जान लिया। अब अगला देखते हैं, where is the Param super computer in India located. कुल मिला के दोस्तों पूछ रहा है कि कहां बना था ये, समझ लो एक तरह से। सुपर परम सुपर कम, परम भारत का पहला सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है? कहते हैं परम 8000। पूरा नाम क्या था उसका? परम 8000। इंडिया का है, ध्यान रखना, ये इंडिया का है। और ये सी डैक एक कंपनी समझ लो, centre for development of advanced computing इसका नाम है। इसने बनाया, विजय भटकर इसके फाउंडर माने जाते हैं। परम सुपर एक साइंटिस्ट थे, इंजीनियर थे, उन्होंने इसको बनाया। कहाँ पे है स्थित? पुणे में। ये जो सी डैक है कहाँ स्थित है? पुणे में, और वहीं पे बनाया गया। इतनी बातें मैंने बता दी, बाकी तो कुछ है नहीं इसमें। सिस्टम दिनांक प्रदर्शित करने के लिए आप किस कमांड का यूज करते हैं? तो सिस्टम, अब ये ये तो बहुत आसानी से सब लोग कर लेते हैं, मुझे उम्मीद है। क्यों? क्योंकि इसमें डेट कमांड दिया है ना, मालूम जिसको नहीं है वो भी कर लेगा डेट कमांड, और बाकी करने कोई चांस है? कुछ मत करो। सैस का फुल फॉर्म ये तो अभी जल्दी हम डिस्कस इसके बारे में भी किया था, तो क्या हो जाएगा? स्टैटिकल एनालिसिस सिस्टम, है कि नहीं? सिंपल सा है ये। अगला देख लेते हैं, space between margin and paragraph is also known as, मतलब समझे कि नहीं, जो मार्जिन और पैराग्राफ होता है उसके बीच का जो जगह होती है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है इंडेंट। इंडेंट या फिर ए भी हो सकता, इंडेंट या फिर सिर्फ क्वेश्चन ही आया था, ऑप्शन इसको मैंने बनाया तो आ, वैसे ऑप्शन यही रहते हैं, मैं जानता हूँ यही चारों रहते हैं। हो सकता है एक आ जाए paragraph spacing, para spacing, paragraph spacing आएगा, ठीक है, कहाँ किसके जगह पे? मार्जिन की जगह पे, इतना हो सकता है बस, बाकी यही रहता है।
सेम क्वेश्चन ऐसे ही, इंडेंटेशन भी आता है, ठीक है, उसे इंडेंट सही है, इंडेंट ही रहेगा। ये भी दोनों चीज एक ही है ना, ये दोनों चीजें बोल देते हैं दोनों, उसी इंडेंट सही है एकदम, कोई टेंशन नहीं है, मतलब कोई डाउट नहीं है उसमें। Control plus space bar shortcut key used for, देखो अभी स्टार्टिंग वाला क्वेश्चन आपको बताया था ना मैं, ये वाला, उसमें क्या था, शिफ्ट प्लस स्पेस बार है ना, और ये क्या है, ये कंट्रोल प्लस स्पेस बार और शिफ्ट प्लस स्पेस बार क्या मैंने बताया था, पूरे रो को सेलेक्ट कर लेगा, इंटायर रो, और ये इंटायर कॉलम, जैसे मैंने बताया था, आप समझाया था, ए बी सी डी ऐसे रहता है, वन टू थ्री फोर ऐसे रहता है, और शिफ्ट दबाओगे तो रो को सेलेक्ट करते हैं, जैसे ये वाला पूरा मार देगा। अगर कंट्रोल के साथ करोगे तो ये वाला पूरा नीचे, ऊपर से लेकर नीचे तक मारेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। अब इसको याद कैसे करोगे, सी फॉर कंट्रोल और सी फॉर कॉलम, जैसे कोई संदेह डाउट भी हो सकता है ना भाई, C for control C for column, तो भूलोगे नहीं कभी। लिब्रे ऑफिस राइटर में नेविगेटर के लिए शॉर्टकट कुंजियां, पृष्ठ संख्या पर जाएं, control plus shift plus F five है, मतलब समझेगा नहीं। Shortcut key for LibreOffice Writer to navigator on go to page number is, जैसे सीधे से शब्दों में कहा है कि गो टू का शॉर्टकट की क्या होता है, सीधे से शब्दों में अगर कहें तो गो टू का शॉर्टकट की क्या होता है। देखो एक आपने सुना होगा दोस्तों, कंट्रोल प्लस जी, ये किसके लिए होता है, ये भी तो गो टू के लिए होता है, है ना। तो नेविगेटर मतलब एक ऐसे बॉक्स आएगा ऐसे, तो उसी में रहेगा एंटर पेज नंबर, ऐसे लिखा रहेगा एंटर पेज नंबर, एक खाली स्थान रहेगा, उसी में एक दो तीन चार, जहां जाना हो आपको मतलब वो डाल दो वहां पे, ऐसे एक बॉक्स आएगा, उसको कहते हैं नेविगेटर समझ लो। तो इसका क्या करोगे, ट्रू, क्योंकि ध्यान रखना control plus shift plus F five go to के लिए होता है एक चीज, दूसरी चीज ये भी होता है, मतलब ये दोनों होते हैं। कंट्रोल प्लस जी तो होता ही है, तो बहुत पहले से सब जानते हो, और ये लिब्रे ऑफिस में भी काम करता है, ऐसा नहीं कि नहीं काम करता, ये भी काम करता है और ये तो होता ही है, ठीक है। आप संपादन मेनू के ट्रैक परिवर्तन सब मेनू के रिकॉर्ड विकल्प का उपयोग करके लिब्रे ऑफिस कैल्क स्प्रेडशीट में किए गए परिवर्तनों को रिकॉर्ड कर सकते हैं। पूरा कहानी तो बता दी इसने, क्या क्या बताया कि एडिट में एडिट दिया है, कहाँ गया, सीट में किए परिवर्तनों को कहाँ से, ट्रैक सब मेनू के रिकॉर्ड, हम्म, संपादन मतलब एडिट होता है। देखो ये होता क्या है, जैसे एडिट मेनू सुना आपने ना, एडिट मेनू होता है, सब जानते हो ये बात। एडिट में जाओ, उसके बाद कहाँ बोल रहा है, ट्रैक, ट्रैक में जाओ, फिर उसके बाद रिकॉर्ड में जाओ, ये भी आपको नॉलेज होना चाहिए। ये रिकॉर्ड है। एडिट मेनू में जाते हो जब, तो एक ट्रैक उसमें मिलेगा आपको, एक ट्रैक है। ट्रैक में जाओगे तो फिर एक रिकॉर्ड मिलेगा, रिकॉर्ड में जाओ तो रिकॉर्ड पर प्रेस कर दो, तो क्या करेगा, जो भी चेंजेस आप करोगे ना सब कुछ तो रिकॉर्ड करता है वो चीज़ें। तो इसको क्या कर दोगे, ट्रू कर देना आप, ठीक है। इतने क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन लिए मैंने आज दोस्तों वैसे, ठीक है। और दो तीन क्वेश्चन देखूं, ये आज के ही सारे ये भी हैं, आए थे तो मैंने कहा कि ले लेता हूँ, ये बात याद रखना। तो इन दोनों का आंसर आप लोग देना। और दोस्तों Trickshaala को भी सब लोग जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। करते नहीं यार, जो लोग पढ़ते हो, मतलब किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी अगर आप कर रहे हो तो Trickshaala, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, उसमें मैं मैथ और रीजनिंग पढ़ाता हूँ, पूरा पढ़ाऊँगा बिल्कुल फ्री में। तो जाओ सब्सक्राइब करो और पढ़ो। अगर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर फ्यूचर में सोच रहे हो, जो फ्यूचर में सोच रहे हो उनके लिए बड़ा मौका है। अभी से अगर पढ़ोगे तभी सफल हो पाओगे। ये सोचो कि जब फॉर्म भरेंगे निकलेगा तब पढ़ेंगे, तो ऐसा होता नहीं है। ये बात जान लेना, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, इसलिए इसलिए जाओ पढ़ना शुरू कर दो। बहुत इंपॉर्टेंट मैथ और रीजनिंग होता है किसी भी एग्जाम के लिए, जानते ही हो। तो यूपीआई की लिमिट क्या है और फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर ट्रांजिस्टर का प्रयोग करते थे, ट्रू है कि फॉल्स, इतना तो बताओ। और जो कुछ छोटे मोटे क्वेश्चन आपके माइंड में आते हैं उसको गूगल भी सर्च किया करो एक बार, उसके बाद बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, जानते ही हो आप सभी। और हाँ, लाइक की कमी अगर हुई तो बेइज्जती मेरी नहीं है उसमें, आपकी है। मैं तो पढ़ाया पूरा है कि नहीं, तो इसलिए पूरा एकदम दबा के लाइक करना ज़्यादा से ज़्यादा एकदम हाई लेवल पे। तो ये सब चीज़ें थी। और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना सब लोग जो नए हो। पाँच लाख पूरा होने वाला है भाई, पाँच लाख पूरा होने वाला है, कर दो जल्दी से जल्दी। चाहोगे तुरंत कर, मतलब कर दोगे, बहुत लोग सब्सक्राइब नहीं किए होगे अभी तक। तो बस बताना मुझे जो भी डाउट हो, कुछ भी हो, सब चीज़ें, क्वेश्चन भी भेजना मुझे, है ना। अब मिलेंगे फिर नेक्स्ट डे और बात करूंगा मैं, जो भी क्वेश्चंस आए रहेंगे इंपॉर्टेंट उस पर मैं बात करूंगा दोस्तों। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। आप सभी को ऑल द बेस्ट और बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं फिर कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।